अमिताभ बच्चन अगर अभी आके एक स्पीच भी बोल देना किसी गांव में और करोड़ों में बिक गई, आप सोचोगे यार पेंटिंग में है क्या ऐसा।
Reyanshh Rahul.
तो दोस्तों ये सारी छोटी छोटी मैं जो चीज़ें बता रहा हूँ ना, आजकल जो वीडियो में बना रहा हूँ, रॉ वीडियो, रॉ थॉट जो अपने बता रहा हूँ, इसमें आपका बहुत ज़्यादा दिमाग खुलेगा। क्योंकि इंडिया में मैंने देखा ये सारी चीज़ें पता नहीं क्यों कोई बता ही नहीं रहा। जब हम सोचते हैं कि एब्स्ट्रैक्ट आर्ट इतने महंगे क्यों हैं, हम पूछते हैं किसी को, यार किसी बड़े आर्टिस्ट से भी पूछते हैं कि सर इतने बड़े बड़े जो आर्ट बनते हैं, एब्स्ट्रैक्ट आर्ट बनते हैं, मॉडर्न आर्ट बनते हैं, इतने कॉस्टली क्यों होते हैं, पुराने जो आर्टिस्ट थे उनके वर्क इतने कॉस्टली क्यों, इतने महंगे क्यों हैं? तो एक बहुत ही घटिया सा रिप्लाई मिलता है कि वो तो बहुत बड़े कलाकार थे, वो तो कुछ भी बनाते थे तो महंगा बिकता ही था। और ये चीज़ मैं भी करता था बहुत पहले। तो ये चीज़ धीरे धीरे आपको छोड़नी पड़ेगी। अगर आप आर्टिस्ट बनना चाहते हो तो ये सब बातों से आपको ऊपर आना पड़ेगा। कोई भी आर्टिस्ट का वर्क जब हम देखते हैं, हम क्या करते हैं, उस वर्क को समझने की कोशिश करते हैं, हमारी बातें कैसे रहती हैं। पहले तो हम अपनी बातों को, अपने माइंडसेट को थोड़ा डेवलप करना पड़ेगा, क्योंकि इस चीज़ के ऊपर ना तो पढ़ाई होती है ना कोई इस चीज़ के बारे में हमें बताता है। ये सारी चीज़ें आप तभी सीखोगे जब आप डीपली आर्ट को समझोगे, आर्ट के अंदर घुसोगे। ठीक है, सिर्फ कॉलेज जाने से, किसी जगह से किसी से पढ़ लिया, इस सब से चीज़ें नहीं सीखोगे। सब आर्ट को समझो, आर्टिस्ट के बारे में समझो, तब ये सब जानोगे। हम बोलते हैं कि यार MF Hussain के सर का वर्क में ऐसा क्या था, उस पेंटिंग में ऐसी क्या थी जो इतना महंगा बिका। बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। पेंटिंग को क्यों देखते हो आप एक अमाउंट से कंपेयर करते समय? आप पेंटिंग में क्यों खोजते हो कि महंगी क्यों है? आपने देखा होगा आर्टिस्ट ने सिर्फ सफेद कलर की एक पेंटिंग बना दी और करोड़ों में बिक गई। आप सोचोगे यार पेंटिंग में है क्या ऐसा, क्यों ना मैं भी इसी टाइप की पेंटिंग बनाऊं, क्या मेरी भी इतनी महंगी बिकेगी? ये सब छोटे ख्याल हैं, ये सब चीप थॉट्स हैं। पहले समझो, पिकासो ने अगर एक पेंटिंग बनाई है तो वो कीमत, वो करोड़ों रुपए उस पेंटिंग की नहीं है, वो पेंटिंग की कीमत नहीं है, वो कीमत है पिकासो के थॉट्स की। उसने अपनी फील्ड में कितना काम किया है वो महंगा बनाती है उसके पेंटिंग को। कोई रियलिस्टिक वर्क भी देखते हैं अपन तो वो तभी कॉस्टली बिकती है, तभी वो उसकी वैल्यू बढ़ती है मार्केट में, जब जो खरीदने वाले हैं, जो 100 करोड़ 200 करोड़ रुपए दे के इन्वेस्टर जो खरीद रहा है ना पेंटिंग, वो बेवकूफ थोड़ी है। आप खुद सोचो, जब आप 100-100 200-200 500-500 रुपए खर्चा करते समय इतना सोचते हो, तो वो लोग जब 200-200 300-300 करोड़ रुपए एक पेंटिंग में लगाते हैं, लियोनार्डो दा विंची की पेंटिंग जो 3000 करोड़ में उन्होंने इन्वेस्ट किया, तो बेवकूफ थोड़ी है कि इतना पैसा लगाते हैं किसी पेंटिंग में। वो जानते हैं इसकी कीमत इतनी ज्यादा क्यों है, क्योंकि उस आर्टिस्ट की कीमत थी।
तो ऐसा कभी मत करना कि किसी आर्टिस्ट को देख के आपने एब्स्ट्रैक्ट वर्क चालू कर दिया, मॉडर्न वर्क चालू कर दिया, सोचा यार उस आर्टिस्ट की तो किस्मत अच्छी थी महंगा बिक रहा है, उस आर्टिस्ट की तो किस्मत अच्छी थी इसलिए उसकी पेंटिंग इतनी कॉस्टली जा रही है, उस आर्टिस्ट की किस्मत अच्छी थी इतना सक्सेसफुल है। जब तक ये सोचते रहोगे आप जिंदगी में कभी भी किसी फील्ड में आगे नहीं बढ़ पाओगे। ऑलवेज अंडरस्टैंड कि उस आर्टिस्ट ने अपनी जिंदगी में कितना मेहनत किया उस लेवल तक पहुंचने के लिए। अमिताभ बच्चन अगर अभी आके एक स्पीच भी बोल देना किसी गांव में, तो सबको पता है कि वो उसके लिए लाखों करोड़ों रुपए चार्ज करेंगे और सब उसके लिए मेंटली प्रिपेयर रहेंगे कि यार हम अमिताभ बच्चन को बुला रहे हैं, हम इतना पैसा उनको देना ही पड़ेगा तभी वो इंसान यहाँ पे आएगा, इतना बड़ा व्यक्ति है वो। भले ही उनसे अच्छे बोलने वाले स्पीकर्स भरे हों, बट वैल्यू कहां से आई? ये नहीं कि उनके वर्ड्स बहुत मैजिकल है कि लोग सुन के ही जादू आ गया उनमें। उन्होंने अपनी जिंदगी में इतना कुछ किया है, इतनी सारी फिल्मों में इतना इतना मेहनत की है, लोगों को एंटरटेन किया इतने सालों से, उन सालों की जो एक्सपीरियंस है वो जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के वो कॉस्ट, वो अमाउंट, वो वैल्यू बनती है। सो इसको समझने की कोशिश करनी पड़ेगी। कभी भी किसी आर्टिस्ट के वर्क को कॉपी करके, एब्स्ट्रैक्ट वर्क को ट्राई करके, मॉडर्न वर्क को किसी को देख के बना दिया, सोचा कि हम भी महंगे बेचेंगे, ऐसा कभी नहीं हो सकता। आपको उतनी कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, आपको बेसिक प्रिंसिपल्स सीखने पड़ेंगे, अलग अलग जगह जाना पड़ेगा, बहुत सारे फेलियर्स आएंगे आपकी जिंदगी में, बहुत सारी चीजों को सीखोगे, बहुत सारा गलतियां करोगे, बहुत सारे लोगों से मिलोगे, जानोगे, सीखोगे, करते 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 एक ऐसा मुकाम आता है, एक एक्सपीरियंस आता है, इतनी सारी वैल्यू बनती है आपकी लाइफ की, एक पर्सनल ब्रांडिंग बनती है। कीमत पेंटिंग की नहीं होती, कीमत उस पेंटिंग को बनाने वाले की होती है। समझ रहे हो इस बात को? शाहरुख खान गजब के एक्टर हैं, शाहरुख खान गजब के एक्टर हैं, लेकिन अगर उनसे अच्छी एक्टिंग करने वाले भी लोग अगर एक्टिंग करें तो उनको कोई पैसा नहीं देगा, क्योंकि उनकी पर्सनल वैल्यू नहीं है, पर्सनल ब्रांड उन्होंने इतने साल तक किसी इंडस्ट्री को दिया नहीं है। तो हर एक आर्टिस्ट के साथ भी यही चीज है। तो ये चीज को हम समझते नहीं है, हम डायरेक्ट सोचते हैं कि नहीं यार वो तो बड़ा आदमी है, वो तो फेमस आदमी है, कुछ भी बनाएगा। पिकासो ने जब 4 लाइन भी खींची वो कॉस्टली बिकी, इसका ये मतलब नहीं कि फेमस है कुछ भी कर दिया। जब वो 4 लाइन भी खींचते हैं उसके पीछे 400 तो थॉट्स होता है कि लाइन इधर से इधर क्यों गई। वो एक्सप्लेन करने की क्षमता है कि अगर ये लाइन यहां से यहां गई तो मैं बता सकता हूं कि इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं, इसको मैं यहां से इधर भी कर सकता था, बट यहां से यहां करने के पीछे हजारों कारण है। और वो कारण ऐसे नहीं कि मन से बना दिए, वो हजारों, वो कई सालों की जो मेहनत है, एक्सपेरिमेंट्स है, फेलियर्स है, उसको मिला के बनाए। तो ये चीजों को समझो, personal value को बढ़ाने में कोशिश करो। personal value तभी बढ़ेगी जब अपने काम को आप ग्रो करोगे।
सरफेस एरिया पे किसी के पेंटिंग को देख के कभी भी जज मत करना। पिकासो ने एक लाइन कही थी कि हम चिड़िया जब गाना गाती है किसी बर्ड के सॉन्ग को समझने की कोशिश नहीं करते हैं, तो क्यों हम एक पेंटिंग को समझने की कोशिश करते रहते हैं। जब कोई चिड़िया गाना गा रही है तो हमें अच्छा लगता है, लगता है वाह यार बहुत सुकून लग रहा है इसको सुन के, अच्छा लगा। सोचते हैं कि क्या वर्डिंग्स है, इस वर्ड का मतलब क्या है, नहीं, then feel it. वो फीलिंग कैसे आई? क्योंकि हमने फील किया कि उस आवाज में एक मिठास है, वो चीज हमें पसंद आई। अगर आपको एब्स्ट्रैक्ट वर्क अच्छा नहीं लगता then आपका टेस्ट अलग है, आपको रियलिस्टिक पसंद है तो आपको रियलिज्म में जाओ। जैसे मुझे रियलिज्म पसंद है तो मैं रेम्ब्रांट के वर्क, लियोनार्डो दा विंची के वर्क को देखना ज्यादा पसंद करता हूं। किसी को पिकासो जैसे क्यूबिज्म वर्क, एब्स्ट्रैक्ट वर्क को देखना ज्यादा पसंद है, वो उसको देखना पसंद करते हैं क्योंकि वो पिकासो के हिस्ट्री के बारे में जानते हैं। मैं पिकासो की पूरी सीरीज मैंने देखी है, डॉक्यूमेंट्री पूरी पढ़ी है, तो मैं जानता हूं कि वो जो आदमी था वो कितना गजब का जीनियस था अंदर से, कैसे वो दुनिया को देखता था। तो जब मैं अब किसी पेंटिंग को देखूंगा पिकासो की रियल में, तो मुझे उसकी पूरी कहानी दिमाग में चल रही होगी कि इसने यार ये सोचा था इस पेंटिंग को बनाते समय, इसने यार ये किया था जब ये पेंटिंग बन रही थी। तब मुझे वो वैल्यू का समझ आएगा कि अब इसमें बात आई है। तो आपको आर्टिस्ट को समझना जरूरी है। अगर आप पेंटिंग को समझने की कोशिश कर रहे हो तो आप बेवकूफी कर रहे हो। Let me be very frank to you. और ये चीजें कोई क्लियरली नहीं बोलता क्योंकि चीजों को समझना जरूरी है। आप ये सब चीजों को समझो। अगर आपको आर्ट की लाइफ में ग्रो करना है तो ये चीजें जानना जरूरी है। कोई फालतू में इन्वेस्ट नहीं करता पैसे किसी पेंटिंग पे। अंडरस्टूड? चीजें समझ आ रही है धीरे धीरे आपको। आर्टिस्ट की वैल्यू होती है, अपनी वैल्यू बढ़ाओ। आप लोगों को दिखाओ कि आप आर्ट के फील्ड में क्या डोनेट कर सकते हो, आप आर्ट को कितना वैल्यू दे सकते हो। अगर आपके पास कोई आर्ट की नॉलेज है, आप उसको हजारों लोगों को दे रहे हो, तो वो हजार लोगों के लिए आप एक बड़े आर्टिस्ट हो। लेकिन आपके पास कोई नॉलेज है, आपने अंदर रखा है, बोला किसी को नहीं बताऊंगा मैं, मुझे पता है लोग को पता चल जाएगा तो मेरे से अच्छे बन जाएंगे। छोटी सोच। आप लोगों को जितना बताओगे, लोगों को जितनी हेल्प करोगे, लोगों को जितना सिखाओगे, उनकी नजर में आपकी वैल्यू बढ़ रही है, मार्केट में आपकी वैल्यू बढ़ रही है। ओके, जितना शेयर करोगे उतनी वैल्यू आपकी बढ़ेगी, जितना मेहनत करोगे अपने काम में वैल्यू आपकी बढ़ेगी। So always focus on improving your value. आप एक आर्टिस्ट के तौर पे अपनी वैल्यू बढ़ाने पे फोकस करो। दिन भर आर्ट बनाओगे, आर्ट के बारे में जानोगे, आर्ट के बारे में सीखोगे, आर्ट की नई नई चीजों को जानोगे, अलग अलग आर्टिस्टों के बारे में पढ़ोगे, उनकी रियल एक्सपीरियंस को जानो। ये नहीं कि उस आर्टिस्ट ने इस समय पैदा हुआ था, इस समय मरा, ये सब डेट्स वगैरह पढ़ के क्या फायदा। आर्टिस्ट की सोच क्या थी वो सब पढ़ो। असली पढ़ाई वो है कि हम किसी की सोच को सीखें, वरना रटे रटाई चीज, इस समय ये लड़ाई हुई थी, उस समय वो हुआ था, उस समय आर्टिस्ट मर गया था, उस समय इसने ये पेंटिंग बनाई थी, इस साल में ये बनाई थी, ये सब बेकार की नॉलेज है, कोई फायदा नहीं है सब नॉलेज का। और कॉलेज में ये सब सिखाते हैं कचरा।
Artist की सोच को जब जानोगे ना तो आप उससे खुद को रिलेट कर पाओगे कि कहां पे मुझे इंप्रूव करना है, अपनी वैल्यू बढ़ा पाओगे आप। और जब आप अपनी वैल्यू बढ़ाते हो तो धीरे धीरे जब आपकी वैल्यू बहुत ज्यादा हो जाती है तो लोग आपको पूछते हैं, लोग आपसे सीखना चाहते हैं, लोग अपने आप जानने लगते हैं कि आपकी वैल्यू इतनी कम नहीं हो सकती, आपकी वैल्यू अपने आप बढ़ने लगती है लोगों की नजर में। और यही चीज आपको करनी है, अपनी वैल्यू बढ़ाओ, अपनी वैल्यू अपनी फील्ड में एक्सपर्टीज लाके बढ़ा सकते हो, उसकी नॉलेज सबको शेयर करोगे तो आपको समझ आएगा कि लोग कितने ज्यादा हैं आर्ट की फील्ड में। हमें लगता है कि यार आर्ट की फील्ड कितनी छोटी सी है, कुछ ही लोगों को इंटरेस्ट है। नहीं यार, करोड़ों लोग चाहते हैं आर्ट सीखना। एक बार आप मार्केट में निकल के तो देखो, कई लोग बता नहीं पाते हैं कि मुझे आर्ट में जाना था, मुझे आर्ट की फील्ड में जाना था, लेकिन जब उनके सामने अपॉर्चुनिटी आती है ना कि आर्ट की फील्ड में स्कोप है, तब उनको अब लगता है कि यार बचपन में तो मैं भी चाहता था करना, पर उस समय कुछ मेरे पास स्कोप नहीं था। आपके पास है। personal value को बढ़ाने में ध्यान दो। कई लोगों की ना चीप mentality रहती है, छोटी छोटी बात करते हैं। जैसे आप लोगों ने सुना होगा यार विराट कोहली को ना एक पोस्ट का 1 करोड़ मिलता है, 1 करोड़ भाई 2 करोड़ मिलता है, क्या है ये? ये सारी बातें मैं भी कुछ सालों पहले तक करता था। मैं आप सब क्यों झूठ बोलूंगा, सब चीजें मैं आपको फ्रैंकली बता रहा हूं। और आपके फ्रेंड सर्कल में डेफिनेटली कोई ना कोई ऐसी बात करता होगा, यार उसको एक पोस्ट डालने का इतने लाख करोड़ मिल जाते हैं। करता है, आप खुद करते हो, होता है ऐसे। बट the thing is आपको समझ नहीं आ रहा कि उसको एक पोस्ट के इतने पैसे क्यों मिल रहे हैं। यार उसने अपनी फील्ड में वो जान लगाई है, वो अपना मेहनत डाला है। विराट कोहली अगर घटिया क्रिकेट खेल रहा होता ना तो कोई उसकी पोस्ट को नहीं पूछता, ना उसको कोई पूछता, बट उसने अपनी फील्ड में वो मुकाम हासिल किया है जो बहुत कम लोग पहुंच पाते हैं। तो वो मुकाम पे पहुंचना बड़ी बात है। वो मेहनत करो, दिन रात मेहनत करो, तब जाके अपनी फील्ड में आप वो वैल्यू बढ़ा पाओगे कि आपको छोटी छोटी चीजों के लिए लोग इतना पे करने के लिए तैयार हैं। आपको पे इसलिए नहीं करने कि उसकी फोटो देख के सबको मजा आ रहा है, पे इसलिए करने क्योंकि उसका काम सबको पसंद है। उसने अपनी फील्ड में, क्रिकेट की फील्ड में जो काम किया, जो मेहनत दिखाई है, जो रिजल्ट दिया है, वो लोगों को पसंद है। तो आर्ट में सिर्फ आपकी पेंटिंग ही नहीं है जो आप लोगों को अट्रैक्ट करती है। कमीशन वर्क हम करते हैं, उसमें हम रेगुलर लाइफ में कमीशन वर्क करते हैं, that is okay, but उससे भी ऊपर उठना है कि नहीं उठना है, तो आपको बाकी चीजें भी सीखती रहनी है ना। ऐसे नहीं कि दिन भर एक ही चीज में अटके हो, आगे कुछ नहीं बढ़ रहे हो। हम डिटेल वर्क में अटके रह जाते हैं आजकल। डिटेल वर्क ठीक है, डिटेल वर्क सीखो, नो डाउट, काम तो सीखना ही पड़ेगा, टेक्निक सीखो, ड्राइंग सीखो, सब सीखो, लेकिन उसके अलावा भी बाकी चीजें भी करो। ये नहीं कि थोड़ा सा ड्राइंग कर लिया वही कर रहे हैं। ड्राइंग तो मेन है, लेकिन हम क्या करते हैं ना, शेड कर रहे हैं, शेडिंग सीख रहे हैं, रियलिस्टिक बनाना है हमें तो, और रियलिस्टिक में बना ही रहे हैं, बना ही रहे, बना रहे हैं, उसमें शॉर्ट हो गलती हो रही है, वो समझ नहीं आ रही, हमें बस लग रहा है कि कोई दूसरा देख ले खुश हो जाए, अच्छा लग जाए सबको। पर उस चीजों के अलावा वो चीज के साथ साथ बाकी चीजें भी सीखनी जरूरी है। थॉट्स क्या होते हैं, आर्टिस्ट की सोच क्या होती है, वो सारी चीजें भी सीखनी जरूरी है कि नहीं है। हीरा इतना महंगा क्यों बिकता है? क्योंकि हीरा को, हीरा की जो प्राइस है ना इतनी कॉस्टली, उसको पे करने के लिए भारत में, दुनिया में हर जगह ऐसे लोग हैं, इतने करोड़पति अरबपति लोग हैं कि जो पैसा दे सकें उस हीरे को खरीदने के लिए। और क्यों देंगे पैसा? क्योंकि उनको पता है कि ये रेयर है, इसकी ये कीमत है, और वो देने के लिए तैयार है ये पैसा उस रेयर चीज को पाने के लिए। वैसे ही पेंटिंग में भी जब कोई व्यक्ति लाखों करोड़ों किसी वर्क में देता है ना, इन्वेस्ट करता है, तो वो जानता है कि उस पेंटिंग की कीमत क्या है, उस पेंटिंग को बनाने वाले की कीमत क्या थी, क्या है, तभी वो पे करता है, तभी वो इन्वेस्ट करता है। कोई बेवकूफ़ नहीं है इस दुनिया में जो भी इन चीज़ों पे इन्वेस्ट कर रहा है, वो जानता है कि इसकी कीमत कितनी है। पर हम जो नॉर्मल एज एन artist, हम जो डेवलप हो रहे हैं, जो अभी काम कर रहे हैं, वो लोग छोटी कर देते हैं वैल्यू को, क्योंकि हम बस ऊपर ऊपर की चीज़ें देखते हैं। यार ये पेंटिंग इतनी छोटी से बना दी, इसका इतना महंगा ले लिया, ये बस इतने एक पोस्ट डाल दिया, इतना महंगा ले लिया, इतना पैसा ले लिया, बस यही सब सोचते रहते हैं, छोटी सोच। ये सब कुछ छोड़ना पड़ेगा ना, ऊपर कुछ सीखना है कि नहीं सीखना है, और कुछ बढ़ना है कि नहीं, आगे बढ़ना नहीं है, तो यही सब सोच को हमें छोड़ना पड़ेगा ना। आज से तो आप ये बोलना ही छोड़ देना कि यार उसको ये पोस्ट के इतने पैसे मिलते हैं, यार वो आर्टिस्ट ने पता नहीं ये क्या बनाया, इतने करोड़ों रुपए उसने चार्ज किए, पता नहीं इसमें तो पेंट छीटा है बस, लेकिन इतने करोड़ों रुपए इसके लिए ले लिए। भाई उस आर्टिस्ट के बारे में जान तो लो कि क्या सोच रहा था वो। हम तो बस घर में बैठे बैठे सोच लेते हैं ना कि यार उसने तो बस चार्ज कर लिया। एक बार जानो कि उसने ऐसा क्यों किया, कितना मुश्किल होता है। वैन गॉग ने जब अपने लाइफ से हट के, उसके टाइम में जो स्टाइल चल रहा था उसके हट के जब अपना स्टाइल डेवलप किया, नो डाउट वैन गॉग की लाइफ में बहुत स्ट्रगल रहा, क्योंकि उस समय उतनी सुविधा नहीं थी खुद को दिखाने के लिए, लोगों को अपनी सोच को फैलाने के लिए। आज आपके पास तो है ना इंटरनेट, सब कुछ है ना, सब ईजी है, अपनी सोच तो बताओ लोगों को, आपकी सोच क्या है। आर्ट को डेवलप भी करो और उसके बारे में लोगों को भी बताओ, ताकि इस लोगों को समझ आए कि आप क्या सोचते हो, आप क्या जानते हो, आप कितना जानते हो अपनी फील्ड के बारे में। हर समय सीखते रहो अपनी फील्ड के बारे में कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ। This is the most important thing जो आपको आज के टाइम पे करनी है। सीखना है हर समय, सिखाना है लोगों को भी। वैन गॉग की पेंटिंग को आज one of the best painting में गिना जाता है, उसके पेंटिंग को मास्टरपीस माना जाता है, क्योंकि जिस समय उस व्यक्ति ने वो पेंटिंग बनाई थी ना, उस आर्टिस्ट ने, उस समय लोगों को नहीं समझ आता कि इसकी थॉट क्या है। पर जब आज हम वैन गॉग की थॉट्स को पढ़ते हैं तब उस पेंटिंग में जान आई कि यार इस आदमी ने ये सोचा था, अब इसकी पेंटिंग में हमें वो जादू दिख रहा है। हम सरफेस एरिया पे क्यों देखते हैं सिर्फ वर्क को, थॉट को देखोगे ना, डीप जाओगे तब समझ आएगा कि क्या वैल्यू है उसकी। और वही एक चीज है, वही एक personal value है जो हर एक चीज को वैल्यूएबल बना देती है। वो किसी भी फील्ड में हो, क्रिकेट है, डांस है, या फिर सिंगिंग है, जो भी आप फील्ड के बारे में सोच सकते हो ना, हर जगह में वही आर्टिस्ट ग्रो करता है जो अपने आप को डेवलप करता है अपने वर्क में, प्लस अपनी वैल्यू भी बढ़ाता है। उसकी सोच में भी आर्ट होता है, उसकी छोटी छोटी सोच, वो डेली लाइफ में जो सोच रहा होता है ना उसमें भी आर्ट होता है। तब जाके लोगों को आर्ट झलकता है कि यार इसकी सोच में भी ये चीज है, तब उसको लोग इतनी सीरियसली लेते हैं, तब समझ आता है कि ये एक्चुअल अंदर से आर्टिस्ट है। तो सिर्फ सरफेस एरिया में पढ़ना छोड़ो, आगे बढ़ो, चीज़ों को सीखो, मेहनत करना है अपने को, बहुत मेहनत करनी है। ये चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये चीज़ों को लोगों को शेयर भी करना। मुझे कोई मतलब नहीं है मेरे आर्ट के ये जो चैनल है इसमें कितने सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, लाइक बढ़ रहे हैं, मुझे बस एक मेरा मुद्दा है, मेरा एक मोटिव है कि आप लोग कुछ ये सब चीज़ें भी सीखो और शेयर करो, ताकि आर्ट की फील्ड में जो भी लोग जा रहे हैं ना, ये वो इस छोटी सोच से ऊपर उठ के काम करें, मेहनत करें दिल लगा के। इस आर्ट की फील्ड को ऐसे मजाक नहीं समझना है अपने को, ये छोटी मोटी फील्ड नहीं है, बहुत बड़ी फील्ड है। इसमें घुसना है तो बहुत अच्छे से सीखना पड़ेगा, बहुत अच्छे से चीज़ों को जानना पड़ेगा, ये थॉट्स को भी डेवलप करना पड़ेगा। थॉट्स डेवलप करना जरूरी है अपनी स्किल के साथ साथ। ऐसा नहीं कि स्किल छोड़ दिया, ड्राइंग बनी नहीं रही है लेकिन हम बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। ड्राइंग पे भी फोकस करो, मेहनत करो दिन भर, लेकिन अपनी थॉट्स पे भी काम करो, जो कर रहे हो उसके बारे में सोचते भी रहो। समझ रहे हो ये चीज़ों को? इन चीज़ों में बहुत पावर है। ये सिर्फ सुन के थोड़ा सा चार्ज हो जाने से नहीं होता है, दिन भर काम करना है, डेली कंसिस्टेंट काम, that is the thing. So I want you to share this message. अगर इस मैसेज को आप खुद की वीडियो बना के खुद दूसरों को शेयर करना चाहते हो तो वो भी करो। I don't want any credit, I don't want any praise कि आप बोलो कि मैंने इनसे सीखा। आप खुद भी शेयर करो ना, मुझे कोई कॉपीराइट क्लेम कुछ नहीं चाहिए। आप वीडियो को कॉपी करके दूसरों को फैला दो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस आप फैला दो। बस आप ये चीजें सीख रहे हो तो किसी ना किसी को बताते रहना, किसी ना किसी से शेयर करते रहना, ताकि सामने वाला भी सीखे। जब आप सामने वाले को सिखाते हो तो उसकी नजर में आपकी वैल्यू बढ़ती है, और यही हमारा काम है। अपनी वैल्यू कैसे बढ़ाएंगे? दूसरों को सिखा के। That is the thing. So I hope बहुत चीज़ें आपको समझ आई हो इस वीडियो में। आगे और भी वीडियोस आएंगे जिसमें मैं बहुत सारी आपको अपनी छोटी मोटी जो जानकारियां हैं, जो अपने थॉट्स है, वो भी मैं बताऊंगा, ताकि आपको भी कुछ नया पर्सपेक्टिव मिले आर्ट को लेके। So I will see you in the next video guys. Thank you so much for watching this video, and comment में जरूर बताना कि आपको क्या चीज़ें समझ आई, क्या चीज़ें आपको लगी कि आपसे आपको नहीं करनी है। जो भी आपको लगता है वो कमेंट में जरूर लिखना, उससे मुझे समझ आता है कि मैं आप तक पहुंच पा रहा हूं कि नहीं सही तरीके से। So that is the thing. I'll see you in the next video. Till then, keep making artwork, keep developing yourself, work hard, work smart but hard. Okay, and I'll see you in the next video. Till then, take care.